है प्रॉिंस है time की अ कि है सहलो एकोड वाले आज हम जो टॉपिक डिसकर्छ करने वाले हैं हो है इससे पहले वले क्लास में हम लोगों ने यह आदिनिटिफिकेशन का पार्ट कवर जूँकर किया था आज हम लोग उसी से रिलेट डिस्कैशन पार्ट को स्टडी करेंगे तो सबसे पहले हमनों समझते हैं एन्वल्स ठीक है एन्वल्स exactly क्या होता है और यह आया कहां से है तो पहला आता है Based on Based on Life Cycle Based on Life Cycle Flowering Plants को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है पहला है एन्वल्स पहला है एन्वल्स दूसरा है बाइनियल्स पारिनियल्स तीसरा है पैरिनियल्स पैरिनियल्स तो पहला है एन्वल्स पहले पढ़ेंगे हम लोग एन्वल्स अन्वल्स ठादलब कि इसके अंडर ऐसे प्लांट्स आते हैं जिनका जो Life Cycle होता है वो एक सीजन में या फिर एक एर में Complete होता है इसको बोलते हैं अब Life Cycle का मतलब यह होता है सीड के पूरे Germination से लेके सीड जर्मिनेशन से लेके उनका Flowering और Seed Setting तक का जो Process होता है उसे बोलते हैं Life Cycle Life Cycle का मतलब होता है सीड के Germination से लेके उसका जो भी Hesidative Growth है उसका जो Reproductive Growth है उसके बाद Seed Setting तक का जो Procedure है उसको बोलते हैं एक Life Cycle ऐन्वल्स तो हो गया अब देखिए Binyles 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 का मतलब होता है ऐसे Plants और फिर ऐसे Flower Plants जो अपना Life Cycle दो Season में या फिर दो Year में Complete करते हैं उन्हें बोलते हैं हम लोग Binyles completes its Life Cycle in Two Season और Two Years इनको बोलते हैं Binyles तो जो Binyles होते हैं इनका जो पहला Season होता है या फिर पहला Year होता है इसमें ये लोग अपना Vegetative Growth जो होता है वो Complete करते हैं फिर ये लोग दूसरे Season या फिर दूसरे Year में इनका जो Reproductive हीस रहता है आनि कि इसमें Flowering वगेरा होगा वो दूसरे Season में शुरू होता है ऐसे Plants को बोलते हैं Binyal तो तीसरा आता है Perineal तीसरा आता है Perineal Plants तो Perineal Plants मतलब ऐसे Plants होते हैं जिनका जो Life Cycle है वो दो साल से अधिक का होता है Life Cycle जो होता है वो More Than Two Years का रहता है ऐसे Plants को बोलते हैं Perineal Perineal के अंदर आपको जितने भी Shrubs हैं वो इसके अंदर Cover होते हैं तो अपन अगला क्लासिफिकेशन लिखते हैं उनके आगे का की जो Annual होता है अपन ने इसे पहले डिसकास किया था कि Based on Life Cycle में 3 पहार्ट होता है Annual, Binyal और Perineal उसके बाद उसके अगला क्लासिफिकेशन है Annuals Based on Growing Season Based on Growing Season इसमें आता है Season की पहसिस में जो Annuals है उनको Divide किया गया है पहला है Winter Annual दूसरा है Summer Annual तीसरा है Rainy Annual Winter Annual, Summer Annual और Rainy Annual इसमें पहला है Winter Annual Winter Annual तो Inter Annual पतलब यह ऐसे Annual होते है जिनका जो Sowing Period है इनका Sowing September में हो जाता है Seat का जो Sowing होता है जितने भी Annuals है वो आप लोग यह हम रूल है जितने भी Annuals होते है उनका Propagation Seed के थुरू होता है तो Seed का जो Sowing है September में हो जाता है और इनका Transplanting जस्ट एक महने के बाद यानि की October में इनका Transplanting होगा इनको बोलते हैं Winter Annuals अब इसके अंडर जो प्लांट्स आती हैं आप देखे होंगे जो Antirinum है Antirinum China Aster डेजी इसके इलावा आता है आपका A.G.Ratum A.G.Ratum Carnation Carnation हो गया Salvia हो गया Pansy हो गया इसके लावा इंग नाइजेला तो ये सारे जो प्लांट्स है ये सारे आते हैं आपके Winter Annuals में Winter Flower का लिस्ट बहुत ही लंबा है इसलिए इनका ट्रिक पॉसिबल नहीं है Mostly जितने भी flowers होते हैं वो mostly winter annuals में बहुत अधिक हैं हावार के लिस्ट ओके तो ये इंटर अन्वल दूसरा अन्वल है सम्मर अन्वल दूसरा अन्वल है सम्मर अन्वल सम्मर अन्वल में जो सीट्स होते हैं सीट का जो सोईंग होता है वो होता है अपका फर्वरी या फिर मार्च में फर्वरी या फिर मार्च के महने में सीट का सोईंग करते हैं और सीट का जो ट्रांस्प्लांटिंग होता है transplanting just एक मेने बाद March के end में या फिर April में इनका transplanting हो जाता है जितने भी seeds होते हैं उनमे germination एक हफ़ते के अंदर आ जाती है अब summer के अंदर इनके जितने भी flowers हैं वो mostly आपके questions में आते हैं तो उसका एक trick है उसका trick है जी, को, पो, टी, गी, गो, कू, सू ओके यह trick है जी हाई से आएगा जीनिया के ओ से आएगा कोचिया पॉर्चुला का पी ओ से है पॉर्चुला का T.I. से है तिथूनिया T.I. T.H. O. N.I. A तिथूनिया G.I. से है गेलाडिया गेलाडिया G.O. से है गॉम्फिरिना गॉम्फिरिना C.O. से है कॉजमोस कॉजमोस और S.E.U. से है सन्फ्लावर S.E.U. से है सन्फ्लावर यहाँ पे जो सन्फ्लावर की पात हो रही है यह अन्वल सन्फ्लावर है तो यह जितने आप लोगों को लिस्ट है यह आप लोगों के एक्जामस में कॉश्चन आते हैं कि इन में से कौन सा प्लांट है वो समर अन्वल है फिर कौन सा विंटर अन्वल है तो आप लोगों को यह याद करना बहुत इंपॉर्टन है फिर अगला आता है reigning annals तो जो रेणी annals है रेणी annals का seat का seeing होता है May से June तक हो जाता है इंका transplanting है transplanting भी एक महने बाध यानई की July में हो जाता है इसके अंदर जो जो आंट्स आते हैं वो आता है A, B और C यानि कि एमरेंथस, एमरेंथस, B से आएगा बालसम, C से आएगा कॉक्सकॉम, C से आएगा कॉक्सकॉम, यह सारे रेनी आनुवल्स हैं, इसके बाद जो आनुवल्स हैं उनका स्पैसिफिक पॉपस होता है, तो इसमें और ख्लासिफिकेशन है, उनके हो प्रियोडियूज़ की प्रेसिसे के की हैं, उनके फोटो प्रियोडिजम के बेसिस में उनको अलग अलग डिवाइड किया गया है फोटो प्रियोडिजम के पतलब जो कुछ ऐसे होते हैं जिनका जो नीड है डे लेंथ का और और हाइट लेंथ का उनका रिक्वार्मेंट अलग अलग होता है तो उसको बोलते है फोटो प प्लांट आएगा दूसरे में आएगा लॉंग डे प्लांट और थर्ड में है डे न्यूट्रिल डे न्यूट्रिल करके हम इसको डील आउट करेंगे पहला है इसमें शॉर्ट डे शॉर्ट डे प्लांट शॉर्ट डे प्लांट ऐसे प्लांट होते हैं जिनका जो डे लेंद का रिक्वारिमेंट होता है वो 7-8 आर्स का होता है इसको बोलते हैं शॉर्ट डे प्लांट इनके अंदर जो प्लांट का लिस्ट है आप लोगको वह एक बड़ ट्रिक आप लोगको मैं explain कर देती हूं जितने भी प्लांट शौट्दे के अंदर आते हैं उनका ट्रिक है A, C, C, Synthetase यह आप लोगों ने पढ़ा होगा ऐसा प्रीक फरसर आप लोगों के हिजोलोजी में तो A, C, C और S A से आएगा आपका Amaranthus Amaranthus, C से अपका Chrysanthemum, Chrysanthemum यह बहुत इंपोर्टेंट है Chrysanthemum का एक एक एक्जाम में मुझली कुशिन पुछता है कि Chrysanthemum कौन सा फोटो प्रोडिविजम शो करता है तो आप लोगों टिक करेंगे वो एक शौट डे है और एक C से आता है Cosmos, Cosmos और यह S से आता है Salvia दूसरा है Long Day Long Day के लिए जो ट्रिक है आप लोगों का वो है ACP रूद्र तो इसमें A, C, P और R A से आएगा आपका Antirinam A से आएगा आपका Antirinam C से आएगा Carnation Carnation एक Long Day प्लांट है इसको भी आपको टिक कर लेंगे यह भी important है यह टिक कर लेना P से आता है P से आएगा Petunia Petunia भी एक Long Day प्लांट है उसके बद R से आएगा रड बेकिया यह खारे आते हैं Long Day प्लांट के अंदर अगला है जो तीसरा है Day Neutral इनका जो ट्रिक है वो है Goa में Grand Imperial जाना है Goa में Grand Imperial जाना है तो इसमें आता है G फिर इसमें आएगा I M और इसमें आएगा यह G और I M तो आपका होगा Go से आएगा आपका Gomphirina और I M से आएगा आपका Impatient यह आपका Day Neutral प्लांट ठीक है Impatient का मतलब होता है Balsam Balsam पो बोलते है यह Day Neutral प्लांट है उसके पाद जो इसमें अगला classification है वो इनके Hardiness के basis में है जो Anvils है इनके जो तीसरा classification प्रढ़ेंगे अपन वो इनके Hardiness के basis में है Hardiness Anvils को उनके Hardiness के basis में तीन कैटेगरी में डिवाइट किया गया है पहला है एक होता है Hardy दूसरा होता है Half Hardy तीसरा है इसमें Tender तो जो Hardy Anvils है Hardy Anvils Hardy Anvils ऐसे Anvils होते हैं जिनको Growth और Favouring के कोई Additional Care की जरूत नहीं पड़ती है इनको Easily Open Condition में Grow कर सकते हैं और इसमें कोई Problem नहीं होती इनमें No Need of Aid in Growth and Flowering इनको Easily Can Be Grown Can Be Grown Easily In Open Condition ये Easily Open Condition में Grow हो सकते हैं इनको इतना Care के जरूत नहीं पड़ती है इनके Example में लिखेगा Digitalis हो गया ये इनका Example है दूसरा है इसमें Half Hardy Half Hardy Half Hardy Anvils ऐसे Anvils होते हैं जिनका जो Nursery Raising है लाने कि जिनके जो Seedling Stage होता है Seed Termination से लेके उनका Seedling Stage तक उनको Protected Condition में Grow करते हैं उनके बाद उनको जब वो Transplanting के लिए Ready हो जाते हैं तो उनको Open Condition में Transplant करते हैं तो इनका Nursery Raising जो है Nursery Raising होता है Protected Cultivation के अंदर Protected Condition के अंदर उसके बाद इनका जो Transplanting है इनका Transplanting होता है Open Condition में इनके अंदर जो Trans आते हैं उनका Example है Stock अगला आता है आपका Tender Anvils Tender Anvils Tender Anvils ऐसे Anvils होते हैं जिनका जो पूरा प्लांड ग्रोथ होता है वो बहुत इक सटीबल होता है Open Surrounding के लिए तो इसलिए उनहें हम लोग उनका पूरा Seed Setting से लेके उनका पूरा Growth और उनका Flowering तक हम लोग Protected Condition के अंदर उसे Grow करते हैं वो बहुत ही Tender होते हैं बहुत ही नाजूग होते हैं तो इतने Anvils इनके अंडर आते हैं उनका पूरा Growth और Flowering Protected Condition के अंदर होता है इसके Example में लिखेगा Oxalis अगला जो है अगला प्लांड जो इसमें आप लोग को इतियाद रखना है वो है इनका Mode of Pollination अगला Classification है इसमें Mode of Pollination के बेसिस में जो Anvils हैं उनकों के Mode of Pollination के बेसिस में फिर डिवाइड किया गया है इसमें पहला है Self Self-Pollinated कितने भी Anvils हैं उनका नाम है Carnation Balsam Carnation Balsam और है Salvia ये सारे हैं Self-Pollinated फिर अगला आता है Cross Cross-Pollinated के अंदर जेतने Crops आते हैं वो है Portula का Portula का Choreopsis Choreopsis के बहुत Important Variety आप लोगों मैंने Identification में लिखवाये था वो था पूसा तारा ये तो important है उसके बाद फिर अगला आता है इसमें Cosmos और एक है इसमें Crysanthemum Crysanthemum भी Cross-Pollinated Crop है फिर अगला आता है इसमें Often Cross Often Cross-Pollinated तो Often Cross-Pollinated में इसमें 5 to 30% Cross-Pollination होता है उसको बोलते हैं Often Cross-Pollinated Crop इसके अंदर जो Crop आएंगे वो है आपका Petunia Petunia और एक है Pansy ठीक है इसके बाद जो Annuals है उनका जो Use है वो Specific Purpose के लिए Use होता है Specific Purpose Annuals का Use कुछ Specific Purpose के लिए Use होता है Like for example कुछ Annuals होते हैं उनको as a Hanging Basket के लिए Use करते हैं Hanging Basket Hanging Basket का मतलब होता है यह छोटे से Pot Plant होते हैं जिनका जो Growth होता है वो एकदम वो Vigress नहीं होता और उनकी Height जादा नहीं होती है छोटी Height के होती है ऐसे Animals को हम लोग Hanging Basket में जिसको बोलते हैं जो उपर लटका हुआ होता है यह ऐसा structure रहता है और ऐसा होसमें टांगने का structure रहता है इसको बोलते हैं Hanging Basket इसके अंदर जो Plants Grow होते हैं वो बहुत ही छोटे Height के होते हैं Hanging Basket के अंदर आप लोग Portula का को Grow कर सकते हो Portula का हो गया आपका Pot Marigold हो गया Pot Marigold हो गया Pansy हो गया Pansy Petunia यह सारे crop आप लोग Hanging Basket में Grow कर सकते हैं दूसरा purpose आता है इनका जो है वो annual shade loving कुछ annuals होते हैं वो as a shade loving होते हैं यह exam में भी question आता है इसको आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे कुछ annuals जो की shade loving होते हैं उनका एक trick है जिसका है सी सा सी सा सी सा सी से आएका सैनी रेरिया सैनी रेरिया और S से आएका सैल्विया यह तो उनका प्लांट हैं यह annuals shade loving plants हैं दूसरा classification है इसमें screening purpose के लिए screening purpose के अंदर ऐसे आप लगे annuals आएंगे जिनका जो growth है और इनकी जो height होती है वह बहुत ही होती है ठीक है इनकी height almost आपका 90 to 20 cm long हो सकता है और इनका जो growth होता है वह vigorous होता है और यह बहुत हाइट होते हैं तो screening purpose होता है अगर आप लोग को आपके garden में कोई ऐसा area होता है जो आपको height करके रखना है और फिर वह अच्छा नहीं दिख रहा है तो उसके आगे आप लोग ऐसे चीज़ों को आप रखना प्रसंद करेंगे जो उस चीज़ को थिका फिर उस background को height करके रखे तो उसके place पर हम लोग ऐसे चीज़ों को grow करते हैं जो background को height करें उसी में हम लोग plants का use करते हैं like for example अगर आप लोग का यह वाला area है इस वाले area में इधर पूरा आपका waste material रखा हुआ है और यह आप लोग का अच्छा सा garden है अगर आप लोग को यह area को height करना है और फिर आपको privacy maintain करना है तो आप लोग इस वाले area के आगे आप लोग लंबे लंबे ants लगाएंगे और फिर ऐसी चीज़ों को grow करेंगे जो कि बहुत highted हो और पीछे का background को height करें तो इस वाले चीज़ के लिए जो आपन plant use करते हैं उसको बोलते हैं और फिर screening purpose plants आ रहे समझ में इसके example में लिखेंगे holly hawk holly hawk आ जाएगा क्योंकि वो highted होता है sweet pea sweet pea भी as a screening purpose के लिए plant use हो सकता है ठीक है अगला इसमें जो जो इसमें criteria आता है वो है rockery आगला आता है इसमें rockery जो कुछ ऐनोल से वस रौकभी रॉक रिक्ली के लिए यूज होता है जब हम जो आनुवल्स है उनको पथरों के बीच में जोapers होता है उसके पीच में जब अपन आनुवल को ग्रो करते हैं वो जो effect होता है वो जो जो टर्म है उस लिए लिख सकते हैं plants grown between the cracks और services of rocks पत्थरों के बीच में या फिर उनके बीच का जो gap है उनमें जिब हम लोग plants को grow करते हैं इनके example में लिखेगा वर्बीन वर्बीना ग्रोह कर सकते हैं इसमें लोग phlox grow कर सकते हैं कि इसमें हम लोग ice plant grow कर सकते हैं इकुलर अगला टाइप इसमें कुछ ऐसे आनुओर होते हैं चिनको ऐस हमलोग कट फ्लावर भी यूज कर अधाल तो अपने कल के identification में देखा था इछले class का कि कुछ annuals होते हैं इस तो as a cut flower भी यूज़ करते हैं तो इसके example में आगा आपका antirhynum antirhynum हो गया, status हो गया, stock हो गया, laxpar हो गया, यह सब जो example है यहापका cut flower के लिए यूज़ होता है अच्छा, जो cut flower होता है, cut flower और loose flower इन दोने में ये difference है कि cut flower में हम लोग उनके flower के साथ उनका stock भी use करते हैं लेकिन जो loose flower होता है, इसमें हम लोग सिर्फ उनका flower को ही use करते हैं इसे लिए से loose flower बोलते हैं और इस वह से cut flower बोलते हैं अब जो लूस फ्लावर के लिए जो एन्वल्स यूज होता है उनका लिस्ट है ऐसे की जीनिया हो गया मैरीगोल्ड हो गया या फिर डेहलिया हो गया यह सारे जो प्षांट से हैं इनको ऐसे लूस फ्लावर हम लोग यूज कर सकते हैं और कुछ होते हैं कुछ ऐसे अन्वल्स होते हैं जो कि बहुत ही फ्रेग्रेंट होते हैं आने कि खुश्बुतार होते हैं ऐसे आन्वल्स ऐसे की आपका हो गया स्वीट सुल्दान स्वीट सुल्दान हो गया वोयला हो गया स्टॉक हो गया ये सारी जो प्लान्स है ये सब स्वीट समेलिंग है यानि कि इनका जो खुश्बू है इनका जो फ्लेगरंस है बहुत ही अच्छा होता है तो I hope आप लोगको आची क्लास आप लोगको समझ में आई होगी आगे का लेक्षर